हेलो स्टूडेंट, आज मैं बताऊंगा कि D S T L जो सब्जेक्ट है उसको कैसे पास करना है। बहुत ही इजी सब्जेक्ट है, कुछ नहीं है उसमें। बस आपको जो मैं बता रहा हूँ क्वेश्चन, वो क्वेश्चन सॉल्व करके जाना, उसे समझ लेना अच्छे से, और पेपर में डिट्टो वही क्वेश्चन आएंगे, बस उसे पढ़ के जाना है और आप पास हो। एक दिन के अंदर की तैयारी है, क्रैश कोर्स मान लो इसको, ठीक है, क्योंकि मैं भी btech पास आउट हूँ, तो मैंने भी ऐसे ही करके पढ़ाई करी है और मेरा btech क्लियर है। तो जो मैंने करा है बस मैं वही बता रहा हूँ कि आपको कैसे करना, क्या करना नहीं, बस इस चीज़ को फॉलो करना है। जो मैं बता रहा हूँ बस उस चीज़ को फॉलो कर लिया, आराम से पास हो, गारंटी ले रहा हूँ, आराम से पास हो और अच्छा स्कोर करोगे। सेवेंटी से एट्टी परसेंट तुम्हारे स्कोर आएंगे, क्योंकि मेरे आए हैं इसलिए मैं बता पा रहा हूँ आपको। मेरे नहीं आ, आते तो मैं वीडियो नहीं बनाता, ठीक है। तो मेरे आए हैं इसलिए जैसा बता रहा हूँ बस उस चीज़ को फॉलो करो। मैं हर सब्जेक्ट का क्वेश्चन आंसर दे दूंगा, ठीक है। आंसर आपको मैं बता दूंगा कहाँ से मिलेगा, क्वांटम में मिल जाएगा, सब जगह मिल जाएगा आंसर। जो important questions है वो बता दे रहा हूँ, इसको पढ़ लेना, इसका आंसर निकाल के याद कर लेना, समझ लेना और लिख देना एग्जाम में जाके, ठीक है। वोमिट करना है एग्जाम में जाके, बस क्लियर है। चलो मैं शुरू करता हूँ। जो आपका पेपर है semester 3 का, A K T U B Tech का मैं बता रहा हूँ। A K T U B Tech में semester 3 में पेपर है D S T L, जिसे बोलते हैं discrete structures and theory of logic. ये कुछ important question है जो आपको करने हैं। Question number one, define Eulerian path, circuit and graph. ये इजी है, इसमें आपका ना ग्राफ का और भी बहुत सारा क्वेश्चन होगा, वो भी देख लेना एक बार, इजी है, कुछ हार्ड नहीं है। सेकंड नंबर क्वेश्चन है define chromatic number and isomorphic graph, वो भी ग्राफ का ही क्वेश्चन है, ये भी आता है। थर्ड नंबर है define rings and write its properties. Rings में और भी कुछ है, दो तीन टॉपिक है, तो वो आते ही आते हैं, आप इसका आंसर उसमें भी लिख सकते हो। तो रिंग्स से क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, तो वो आप इसका उठा के उसमें भी लिख सकते हो, कुछ नहीं, सब चलता है ए के टी यू में। ए के टी यू में कॉपी भरना होता है, कुछ टॉपिक लिखो, बाकी कॉपी भरो, ठीक। चौथा नंबर क्वेश्चन है डिफाइन मल्टीग्राफ, ये भी ग्राफ से क्वेश्चन है। Explain with an example in a brief, simple, कुछ नहीं है। पांचवा है आपका state and proof Lagrange theorem for group, is the converse true, simple, कुछ नहीं है। थ्योरम को आपको पता होना चाहिए, थ्योरम से आता है क्वेश्चन। आपका जो छः नंबर क्वेश्चन है वो ये है, explain in detail about the binary tree traversal with an example. Simple है, बाइनरी ट्री से क्वेश्चन आता है और इसमें आपका हो सकता है ट्री बनाने भी दे दे, ठीक, या कुछ एग्जाम्पल आपको अपने से देना हो या दिया हो क्वेश्चन में तो आपको उसको बनाना हो, तो सिंपल सा है, इसको पढ़ लेना अच्छे से, समझ लेना, कोई दिक्कत नहीं होगी, आराम से बनेगा। ऐसा क्वेश्चन अगर अलग भी दिया तो भी बनेगा, ठीक। सेवन नंबर क्वेश्चन है explain the following statements using quantifiers and logical connectives. ये आपको जो भी रहेगा स्टेटमेंट दिया रहेगा, ठीक है, उस पर देख के बनाना है। ये स्टेटमेंट कुछ भी हो सकता है, यानी कि यही स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट चेंज भी हो सकता है। तो आपको करना क्या है, बस इस स्टेटमेंट को, जो स्टेटमेंट है ये आप पढ़ के आप सॉल्व कर लोगे, ठीक है। अगर ऐसा आपने एक भी सॉल्व कर लिया ना तो इस पर कुछ भी दे दे, चेंज करके आपको कुछ भी दे दे, आप आराम से सॉल्व कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इसको आप कर लेना सॉल्व, ये जितना भी है इसको आप सॉल्व कर लेना। मैं ऐसा है इसका पेपर का मैं दे दूंगा, पी डी एफ भी दे दूंगा लास्ट में, पहले आप देख लो, समझ लो क्या क्या क्वेश्चन है, ठीक है। ये सॉल्व कर लोगे आप आराम से, आपका क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, आप ये सॉल्व कर लेना, ठीक है। ये यहाँ हो गए सात क्वेश्चन और ये रहा आपका eight number question, draw the hash diagram, ठीक है। ये आपका कुछ भी दे देगा, कुछ भी, ज़्यादातर ये क्वेश्चन रिपीट होता है ये क्वेश्चन, तो मे बी ये क्वेश्चन दे, नहीं तो देगा तो कुछ भी देगा पर इसी के रिलेटेड देगा। तो आपको ये क्या करना, पूरा पढ़ के जाना है ये कि ये क्या होता है क्या नहीं, क्योंकि न्यूमेरिकल है ना यार, न्यूमेरिकल में कुछ भी दे सकता है, कोई भी टॉपिक उठा के दे देगा, ये कुछ भी चेंज कर देगा नंबर, तो आपको तो वो तो पता होना चाहिए ना कि क्या है नहीं है। तो सिंपल सा ये करके जाना। नाइन नंबर क्वेश्चन देखो, simplify the following Boolean expression using K map. K map का क्वेश्चन है, के मैप का कुछ भी दे सकता है, यहाँ न्यूमेरिकल में चेंज कर देगा, बस क्वेश्चन रहेगा ऐसा। क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है, आपको घबराना नहीं है, ठीक है। आत्मनिर्भर बनना है, समझे, हमारे मोदी जी ने कहा आत्मनिर्भर बनना है तो बनना है, तो आपको ये क्वेश्चन करना होगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। टेन नंबर में क्या लिखा है, define a lattice for any A B C D in a lattice A comma greater than equal to if A is smaller than equal to B and C smaller than smaller than equal to D, then show, ये है आपका जो भी है, ये ऐसा ऐसा रहेगा। तो इसमें क्या होगा, क्वेश्चन नंबर टेन में क्या होगा, ये जो लिखा है ना डिफाइन अ लैटिस, ये ये आएगा, ठीक है, ये आएगा और ये चेंज हो सकता है, जो आगे का टर्म है ये चेंज हो सकता है आगे का टर्म, पर ये आएगा, तो आपको पढ़ लेना है, समझ लेना है, पारो। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ये क्वेश्चन ना कम आता है पर इससे ना बहुत ज़्यादा क्वेश्चन सब बनते हैं, तो आपको ये ऐसे पढ़ लेना। What is tautology, contradiction and contingency, ये सब आपको पढ़ लेना है, इससे आएगा क्वेश्चन। और ये आपका ये है सो that, ये वो जो भी है कुछ भी कर सकते हैं यहाँ पे, ये टर्म चेंज हो सकता है, ठीक है, टर्म सेम नहीं होगा, पर आप अगर एक टर्म ने आप एक चीज़ आपने सॉल्व कर दी ना तो आपको कुछ भी चेंज करके देगा, आप उसको आराम से सॉल्व कर लोगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं, so that every cyclic group is abelian. अब ये क्या है, ये जो टर्म है ना ये अलग चेंज करके आ सकता है, साइक्लिक ग्रुप भी आता है, इसको भी चेंज कर सकता है, पर आपने एक कर लिया तो इस तरह के क्वेश्चन आपको सॉल्व हो जाएंगे। ये आता है डिफाइन क्वेश्चन नंबर तेरह देख लो आप, ये भी आता है, इजी है, कर लेना, कोई नहीं, होल प्रिंसिपल है, ये भी आराम से मिल जाएगा। अगर आपको कहीं मिलता नहीं तो आप डायरेक्ट गूगल पे सर्च करो, गूगल पे सर्च करो, आंसर मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखो, प्रूव बाय मैथमेटिकल इंडक्शन, ये ऐसा रहेगा, ये कुछ भी हो सकता है, चेंज हो सकता है, पर ये आता है, ठीक, इजी है, कर लेना। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, define and explain any two of the following, बहुत ही ईजी है, बहुत ईजी है। अगर आपने समझ लिया ना तो इस पे से जितना भी क्वेश्चन भी होगा ना वो आप बना लोगे, प्लस ये टॉपिक है इसके बारे में लिखना, आप लिख दोगे। अरे इंजीनियर्स हो, लिखने तो आता ही है, कुछ भी लिख दोगे, बस इंजीनियर को खाली टॉपिक बताने का होता है कि ये टॉपिक बता दे, हम तो लिख लेंगे। फर्स्ट सेकेंड सेमेस्टर पास हो, थर्ड भी कर लोगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। ये हो गया पंद्रह क्वेश्चन, और है कुछ क्वेश्चन, बस टोटल बीस क्वेश्चन दिए मैंने, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह देखो, prove that a connected graph G is a Euler graph if and only if every vertex of G is of even degree, ठीक है, ये कर लेना, कुछ नहीं है, पढ़ लो आराम से। देखो ग्राफ से ही क्वेश्चन आया तो तुमने अगर एक टॉपिक कंप्लीट कर लिया ना ग्राफ, तो उसमें से बहुत क्वेश्चन है, तो वो तुम्हारे जितने भी क्वेश्चन है सब आराम से सॉल्व हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। सत्रह नंबर देखो, solve the recurrence relation using generation function, ये लिखा हुआ है फंक्शन, रिकरेंस रिलेशन आता है, आता है, ये आएगा, ठीक है, ये आता है, इंपॉर्टेंट है बहुत ही, जितना मैं बता रहा हूँ ये तो सब इंपॉर्टेंट है, पर ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये, ये मैंने देखा है कि हर पेपर में आता है, ये जितने भी पेपर होता है उसमें आता है, तो कर लेना आराम से। अठारह नंबर देखो, prove और disprove that intersection of two normal sub groups of a group G is again a normal sub group of G. कुछ नहीं है, इजी है, पढ़ लो आराम से, आएगा, कर देना सॉल्व, ठीक। नाइनटीन नंबर देखो, define injective, surjective and bijective function, हो सकता है और भी फंक्शन हो, उसको भी देख लेना एक बार, ठीक है, क्या पता तीन की जगह तुम कुछ और दे दे, पर क्वेश्चन ऐसा आता है तो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखो, ट्वेंटी नंबर क्या कहता है, <coughs> explain the following terms with example. ये टर्म्स है, ग्राफ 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 आया, देख मैंने बोला था ना कि ग्राफ से क्वेश्चन आता है बहुत, तो आएगा ग्राफ। क्वेश्चन देखो, तीन चीज़ें आपको पहले ही बताया था, ये ये तो आएगा, ये लिख देना आराम से। और अगर ये बीस क्वेश्चन के अलावा भी किसी को और को क्या क्या पढ़ना है, कि क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक के हिसाब से पढ़ना है, तो ये टॉपिक है इंपॉर्टेंट, ठीक है, इनमें से आएगा ही। ग्राफ्स, रिकरेंस रिलेशन इंपॉर्टेंट है, diagram, theorem, group, sub groups, order, binary tree, transversal, binary, ये आपको आना चाहिए, ठीक है, नहीं तो पढ़ने का बेकार ही है ना, क्यों पढ़ रहे हैं। तो ये सब करके जाओ, आराम से पास हो, कोई दिक्कत नहीं है, ये मैंने बता दिया है।
ये हैं आपके, ठीक है। ये बनाया था आप लोगों के लिए, आराम से पढ़ के जाना, पास हो जाना आराम से, कोई दिक्कत नहीं। और जो भी दिक्कत हो मेल आईडी दिया हुआ है, उस पर मैसेज कर देना कि आगे कौन सा सब्जेक्ट है, किसका बनाना है, उसका ही बना के important question भेज दूंगा। जैसा जो भी हो कमेंट में बता देना कि क्या दिक्कत आ रही नहीं आ रही है। सब प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है। If there is a lock there is a key, हमेशा याद रखना। तुम इंजीनियर्स हो, तुम हर जगह जाते हो, तुम सब कुछ कर लोगे, ठीक है। तुम ज़िंदगी में सब चीज़ उखाड़ लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। हम उखाड़ रहे हैं ना, तो तुम भी उखाड़ लोगे ज़िंदगी में सब चीज़, कोई दिक्कत नहीं है। आराम से दो पेपर देना है, आराम से रिलैक्स होकर देना है। क्वेश्चन जितने भी हों कोई दिक्कत नहीं, अगर तुम्हें आता भी नहीं है फिर भी तुम उसे बना के आओ। अब तुम्हें लगेगा इलॉजिकल कि आता नहीं है तो कैसे बनाना, भाई इंजीनियर हो, लिख दोगे कुछ से कुछ, क्वेश्चन को उठा के दोबारा रिपीट करके बस उसको लिखना है तुमको भर के। AKTU में ऐसे ही होता है भाई, भर के लिखोगे, एक एक डेढ़ डेढ़ पेज लिखोगे तभी तुम पास होगे अच्छे से, और नंबर तुम्हारे अच्छे आएंगे, कोई दिक्कत नहीं। अठारह उन्नीस पेज का रखो टारगेट कि अठारह उन्नीस पेज तो लिखना है क्वेश्चन पूरा, और एक भी क्वेश्चन मत छोड़ के आना, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है। हर एक क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करना, चाहे आपको आता हो या नहीं आता हो, आप अटेम्प्ट करो, आराम से पास हो, ठीक है। चलो इतना कर लेना। आ, इसकी मैं पीडीएफ दे दूँगा, लिंक दे दूँगा मैं लास्ट में, आपके अबाउट में जाओगे तो इसमें इसका लिंक रहेगा इस चीज़ का, तो तुम जितना भी क्वेश्चन डाउनलोड कर लेना और अपना आराम से देख के कर लेना, ठीक है। चलो अब करते हैं वीडियो बंद, अगली वीडियो आएगी उसमें आपका जो भी अगला पेपर होगा उसका होगा, ठीक है। चलो बंद।